आयुजित संगोश्टी में प्रदेश के लोगप्रिय और कर्मठ अध्यक्स मानिय चौदरी भुपेंद्र सिंग्जी उतर प्रदेश के पूरु उपमुख्य मंत्री और राज्यसभा के मानिय सांसर्थ डॉक्टर दिनेश सर्माची राज्यसभा के मानिय सांसर्थ सिस संजै सेड़ जी लखनों की महापौर सिमती सुस्मा खड़कवाल जी उतर प्रदेश सरकार के पूर मंत्री और विधान पर इसस अवस्य डॉक्टर महेंदर सिंग्जी मानिय विधायक योगेश शुकला जी विधान परिक्सा सवस्य शी मुकेश सर्मा जी गाम चंद्र प्रधान जी समारो मेपस्तीत भारती जनता पाल्टी के प्रदेश के उपाध्यक्स देवेश कोरे जी प्रदेश महामंत्री सी संजय राय जी महानगर अध्यक्स से आनंद दिवेदी जी जिलाध्यक्स से बिने प्रताप सिंग जी भारती जनता पाल्टी के लखनों के सभी पस्तेत बैन और भाईयों आज भारत माता के दो महान सपूतों राश्पिता महात्मा गांडी और देश के जितियफ प्रधान मंत्री सर्गे स्री लाल भाद्दूर सास्तिरी जी की पावन जेंती है इस उसर पर इन दोनों महापुरसों की स्मिर्थियों को नमन करते थे प्रदेश सरकार और प्रदेश वास्यों की और से उन्हें बिनम्र सरदान जली अर्पित करता हूँ पैन और भाईयों राश्टपिता महत्मा गांधी भारत की आजादी के एक महानायक के रूप में हम सब उनका स्मण करते हैं लेकिन केवल आजादी के आंदोलन के महानायक के रूप में नहीं बलकि लोगतांत्रिक तरीके से आचार और विचार में बहतर समनवे के माध्यम से स्वदेशी के माध्यम से भारती रिसीप परंपरा के मुल्यों और आदर्सों को अंगिकार करते हुए हम भारत की स्वाधिनता की सांदोलन को एक नहीं उचाई तक मुचाएंगे जिन मुल्यों की अस्थापना सौ वर्स पहले राष्ट्पिता महत्मा गांदी ने की थी उसका पेड़ाम हमें पंदर अगस्थ उनिस्वो सेंटालिस में देश की आजादी की रुप में देखने को मिला राष्ट्पिता महत्मा गांदी कस्वर्ण भारत की आजादी की आंदोलन में जिन मुल्यों जिनादर्सों को लेकर के उन्होंने अभ्यान को आगे वढ़ाया था आज पूरी दुनिया में जहां कहीं भी विश्वमानवता की उपर संकड तिकता है जहां कहीं भी अत्याचार अन्याएं और सोशन से कोई समाज जीने के लिए मुझबूर है उन सब के लिए राष्पिता महत्मा गांदी का जीवन एक आदर सुप्रेणा है याद करिए रक्ष्ण अप्रिका में जब निशनल मंडेला ने वहां के भेड़भाव के खिलाब एक बड़ी लड़ाई प्रारम्ब की थी उन से पूछा गया कि आखिर आपकी लड़ाई किन मुल्यों को लेकर किये है तो नोने का हमारी लड़ाई राश्पता महात्मा गांधी के आदर्सों से पिर्णा लेकर के एक निरंतर तक आगे वढ़ाने वाली है और दक्षिन अप्रिका को वहां पर ग्रंग भेट के खिलाब इस आंदोलन को एक नई उचाई तक पहुचा करके उन्हें स्वतंतर कराना है और उन्हें सफलता प्राप्त हुई यानि राश्पता महात्मा गांधी दुनिया के अंदर उन सभी लोगों के लिए अगर कहें तो मानवता के वर्तमान में एक बड़े प्रेड़ा के केंदर विंदु बन करके राश्पता महत्मा गांधी उपरे है लेकिन देश की आजादी के तोलन उन्होंने चिन मुल्यों को आगे बढ़ाया था वह स्वदेशी का ना था स्वच्च का था सावलंबन का था स्वच्चिता कितना महत्तु कूण है स्वच्च भारत मिसन ने दौस वर्स के अंदर किये गये तै की गई उस दूरी को प्राप्त करने के मार्धियमसम देख सकते हैं स्वच्चिता ने लोगों के अंदर एक सच जीवन जीने की पेणा दी उतरब्रदेश में दो करोड़ 62 लाग से दिक परिवारों को एक एक सोचाले प्राप्त होने पर नारी करिमा की रक्सा का भी आवान किया अनेक रोजगार के सिर्जन किये तो तमाम प्रकार की उन बेमारियों से मुक्ती भी लोगों को प्राप्त भी जो गंदगी के कारण पैदा होती थी यानि जीवन जीने के लिए एक माध्यम वो सच्छिता हो सकती है यह सच्छ भारत मिशन ने हम सब के सामने करके दिखाया गराम सुराज की परकलपना जो राश्पता महत्मा गांधी की परकलपना थी आज प्रधान मंत्री मोदी जी के दोरा आत्म निर्वर भारत की परकलपना को हम सब के सामने परेदेश वास्यों के सामने रखना यहाँ भारत के अंदर एक नई क्रांति का नए सिर्जन करने का एक अभ्यान है और स्वदेशी उसका माध्यम बनाता खादी उसका नित्रत्व करता बनाता आज भी खादी स्वदेशी का प्रतीक बनकर के उपरा है यह रोजगार का भी मात्यम बनता है। और देखते ही देखते यह देश 15 अगस्त 1947 को सुतंत्र होता है आज जब उनकी पावन चेंती पर हम सब यहां पर एकत्र हुए हैं मैं इस उसर पर राश्पिता महात्मा गांदी की निस्मिर्टियों को नमन करते हैं उन्हें बिनम्र स्रधानजली अर्पित करता हूँ इस उसर पर प्रखर गांदी वादी राश्पिता महात्मा गांदी के यह अन्याई देश के दितिय प्रभान मंत्री चिलाल बहत्तुर सास्त्री चीकश्मन भी हम सब के लिए प्रासंगिक हो जाता है वे देश की आजादी के आंदोलन के एक प्रखर सिफाई के रूप में काले कर रहे थे उस समय कॉंग्रेस के मंचकाउनों ने प्रोक किया उस आंदोलन के साथ जुड़े रहे स्वतंत्र भारत में अनेक दहितों का निरुवान किया केंद्रिय मंत्री के रूप में केंद्रिय ग्रह मंत्री के रूप में और फिर देश के दितिय प्रधान मंत्री के रूप में वे बापों के अन्याई थे तो स्वाभाई गुरुप से आचार और विचार में बेहतर समन गए आत्म दिर्भरता के लक्षे को कैसे भारत प्राप्त कर सकता है इसके लिए उन्होंने जो आवहान उस समय किया था जब देश खाद्यान संकर से जूज रहा था खाद्यान के लिए हमें अमेरिका पर और दुनिया के तमाम देशों पे दिर्भर रहना पड़ता था उनके आवहान के प्रणां सरोप आज भारत खाद्यान सर्पलस के लक्षे को प्राप्त कर चुका है और लकेवल अपने देश के 140 करों लोगों का पेट भर रहा है भलकि भारत दुनिया के तमाम देशों को खाद्यान आज दियाद भी कर रहा है याद करिए एक समय था जब भारत 30 करों लोगों को भोजन नहीं दे पाता था इतना पैदा नहीं होता था और आज ये नया भारत है 80 करों लोगों को फ्री में रासन की सुविधा का लाभी द्रवान पर जाए खाद्यान आत्मनिर भरता का ये मंत्र सरगेलाल बहतुर सास्तिरी जी के द्वारा देया गया मंत्र है एक तरफ देश को आत्मनिर भरता बनाना है और दूसरी वोर 1965 में जब भारत पर युद्ध हो पा गया उस युद्ध का मुकावला और उस उद्ध का जवाब कैसे दिया जाना है देश के दुस्मन को उसका जवाब किस रूप में दिया जाना है यहाँ भी 1965 में दुस्मन देश पाकिस्तान को मात बेकर के भारत के सोर्य और प्राकर्म का लुहा लाल बहतुर सास्त्री जी ने उस समय मनवाया था पैनोर भाईयों आज इन दो महापुर्सों की पावन जयनती है इस उसर पर फ़र गया लाल बहतुर सास्त्री जी की स्मृतियों को नमन करते थे देश के लिए उनकी सेवाओं का स्मन करते थे मैं उन्हें बिनम्र सभांजले रपित करता हूँ यह हमारे लेश सौभाक्य की बात है कि प्रधान मंत्री जी के आवहान पर भारतिय जनता पार्टी ने 17 सितंबर जो इस विश्व के सिल्पी है बगबान विश्व कर्मा की पावन जयनती से जो सौभाक्य से प्रधान मंत्री मोधी जी का भी पावन जन्म दिन है जो आदुनिक भारत की सिल्पी है दो अक्टूबर के सेवा पकवाड़ा के कारिक्रम के साथ हम सब को जोड़ने का उसर प्राप्त हुआ इसमेंने कारिक्रम इस दोरान संगठन और सरकार ने लिए इन कारिक्रमों की अलगलग स्रिंखला में 17 सितंबर से जो प्रारंब हुआ 25 सितंबर को अंतो देके पढ़ने था पढ़ने देन दियालुपाद्य है जी की पावन जयनती इस जयनती कारिक्रम के साथ राश्टिय सल्था विहान की कारिक्रम के साथ हमें जोड़ने का उसर प्राप्त हुआ अन्यानेक रसनात्मक कारिक्रमों के साथ हमें जोड़ने का भी आउसर प्राप्त हुआ और आज गांधी जेन्पी के आउसर पर स्वच्छता के एक प्रहत कारिक्रम के साथ प्राता कालीन सत्र में हम सब सहभागी बने और अब यहाँ पर जिस महत्वपूर संगोष्टी के साथ हम जोड़ने जा रहे हैं वह है पावर विदिन दा लीडर्सीप लिगेसी आप नरेंदर मोदी यहाँ सियार पाला सुप्रेमनम के त्वारा एक लिखित पुस्तक है जो प्रहन मंत्री मोदी जी के संपूर्ण ब्यक्तित्तों को देश और दुनिया के सामने प्रस्टुत करती है यहाँ क्यों एक पुस्तक नहीं है बलकि सुनने से इस सिखर तक की एक उस यात्रा का नाम है जिसे आज इन नया भारत न किवल देख रहा है बलकि उसके अमसार अपना जीवन जी भी रहा है एक सक्सम और विजनरी लिडर्शिप में प्रधान मंत्री मोदी जी के विजनरी लिडर्शिप में आज पुरे भारत को इस नय भारत का दर्शन हो रहा है और इसलिए नय भारत की सिल्पी के रूप में प्रधान मंत्री मोदी जी को हम सब देख रहे हैं यहाँ सेवा किसे संकल्प की जिस यात्रा को लेकर के आगे वड़े हैं वा संब्रितिक एक नई उचाई तक पहुचाने के लिए विक्सित भारत की संकल्पना को आगे वड़ाने के लिए के गए प्रियासों का प्रतिफल इस पुस्तक के माध्यम से स्रियार बाला सुप्रेमर्णम न पुरे देश और पुरी दुनिया के सामने रखने का प्रियास किया है आपने देखा होगा दुनिया के अंदर जितने भी बड़े देश और विक्सित देश है यह अचानक विक्सित नहीं हुए उन्होंने बड़े विजन کے साथ काम किया बड़े लक्से के साथ काम किया पुरे देश वास्जियों के सामने एक विजन दिया और यह हमारा सवभाग्य है जब देश अपनी आजादी काम परित महत्सो । मना रहा था तो प्रधान मंत्री मोदी जी ने भी पुरे भारत वास्यों के सामने एक बड़े विजन की रूप में आगामी 25 वर्स का एक रोड मैप विक्सित भारत की रूप में हम सब के सामने दिया है 2047 में भारत को विक्सित भारत की रूप में प्रस्तुत करना है और इसके रास्ते भी बताएं विक्सित भारत कैसे बनेगा इसके लिए उन्होंने पंचप्रण की बात देए यह रास्ता भी बताया क्यों लगसे नहीं दिया बलकि इस लगसे तक मौशने के लिए रास्ते भी बताए तो यह एक विजनरी नेत्रत्व का गुण होता है जो प्रधान मंतरी मोदी जी ने हम सब को दिया और इसके लिए उन्होंने अपने इस दस वर्ष के कारेकाल के दोरान भारत को जो दिया मेकिन इंडिया, डिश्टल इंडिया, आत्म निर्बर भारत, वोकल फोर लोकल यह सभी स्लोगन के साथ उसको जमीनी धरातल पर उतारने का कारे भी उन्होंने किया है तो इसके अनुरूप इंफ्रास्ट्रक्चर भारत के पास हो वर्ड क्लास हाईवे, टू लेन के यह नहीं, फोर लेन के नहीं, बलके 12 लेन और 14 लेन के हाईवे रैपीड रेन, हाई स्पीड ट्रेन, ट्रेन, वुलेट ट्रेन, एर एंड वाटर कनेक्टिविटी और नकेवल इस्पेस में अब भारत दुनिया को भी लीड करेगा यह भी आपने चंद्रियान की सफलता के मात्यम से देखा होगा जहां कोई नहीं पहुँच पाया, वहाँ भारत का चंद्रियान पहुँचा है यह अभी पुरे देश में देखा है समावेशी, विकास और कल्यानकरी योजनों को हम सब ने अनभो किया है और उससे भारत वासी किसी न किसी रूप में लाभानी थुए है याद करिए भारत की रिसी परंपरा की देन क्या रही है सरवे भौन्तु सुखिना, सरवे संतु निरामया यही तो रहा है सब के सुख की कामना, सब के आरुग्यता की कामना और मोदी जेने 2014 में कौन सा मंत दिया था सब का साथ, सब का विकास यह सब का साथ, सब का विकास क्यों एक स्लोगन नहीं बलके भारत की जनता इसके अनुरूप जीवन यापन भी करेगी इसके लिए जब इस सदी की सबसे बड़ी महमारी आई असी करो लोगों को फिरी मेरा असन की सुख्धा का लाब हर भारत वाशी को संकट के समय में नित्रत्व का गुण क्या नित्रत्व वा नहीं होता है जो संकट आते ही प्लाइन कर ले नित्रत्व वा होता है जो संकट आते ही डट करके संकट का मुकाबला करने के लिए अपने आपको तयार कर सके और फिर उससे अपनी जनता का उद्धार का मार्ग प्रसस्त कर सके उस समय प्रधान मंत्री मोदी जी ने देखा बड़ी मात्रा में लोगों की जो प्रसिजिन कमाने वाला एक बड़ा तपका है सरमिक वर्ग है प्रसिजिन कारे करने वाला तपका है कामगार है, हस्त इसिल्पी है, कारी गर है इन सब के रोजगार पर वुरा सर पढ़ा है तो नह świat क्या कि थ्री में रासं की स्थधा का लग्राप कर लोग है असी करोड लोग आज मुं स्थिमीरासं की स्थधा का लग्रीश में प्राप्त कर रहे है आपने देखा होगा सुच भारत मिसन में बारा करोड परिवारों के पास अपने सोचाले बन गए दस करोड गरीबों के घर में उजला योसना के रसोई के इसके सिलेंडर भी पहुँच गए बारा करोड अनदाता किसान जो 2014 के पहले आत्मत्या कर रहा था आज उसके घर में प्रधान मंत्री किसान सम्मान निदी का लाब प्राप्त हो गया आप याद करिए चार करोड से दिक गरीबों के घर एक एक उन्हें प्रियम आवास कि उसना का लाब मिल प्राप्त हो गया यहाँ जो एक समावेशी विकास है बिना भेद भाव के चेरा नहीं देखा जाती नहीं देखी छेतर नहीं देखा भासा नहीं देखी भाव एक ही था सब का साथ और सब के विकास का विकास सब का सुरक्सा सब को सम्मान सब को लेकिन भारत के अंदर तुष्टी करण की नीती पर चल करके नहीं बलकि उसकी गरीबी उसकी लाचारी इसको ध्यान में रख करके इन योजनाओं का लाब हम उन लोगों को देंगे और इन योजनाओं ने दुनिया के अंदर भारत की चबिको इस अब लिविंग के रूप में एक बेहतरी इन प्रियास करने वाले देश के रूप में प्रस्तुत किया पैन और भाईयों एक निर्डायक सासन के रूप में भी उन्होंने अपने आपको साबित किया इन दस वर्षों में आपने देखा होगा करोना जैसी में हमारी के दोरान हो या दुस्मन देश के द्वारा की जाने वाली किसी भी सरारत का जबाब देने का कारे करोना एक आपदा थी दुनिया पस्त थी उसके सामने लेकिन तब भी मोदी जी के नित्रत में भारत खड़ा हो रहा थी क्या निर्णे होना है उन्होंने उस समय चार मंत्र दे थे फोर टीका ट्रेस ट्रेस ट्रीट एंड टीका पहले ट्रेस करो इसके लिए दोर टोर जाकर के करोना महमारी के कोई भी पेसेंट हो बिना बहित भाव के उसको उपचार की सुविधा दो नहीं तो उसको हॉस्पिटल सरकारी एंबुलेंस से पहुचाओ ट्रेस ट्री ट्रेस्ट ख्री ट्रेस्ट का कोई पैसा किसी से नहीं लिया गया ट्रीट यानि तौस्यों के जीवन को सुरक्सित किया गरीद को जिनका रोजगार छिन गया था उनके लिए भी अलग से विवस्ता दी हर प्रकार का हर संबव मदद किया और उन्हें मजबूती के साथ आगे वढ़ाने का काम भी किया गया दूसरी तरफ अगर पाकिस्तान ने जुर्वत की या दुस्मन देश ने जुर्वत की तो 2016 में सर्चिकल स्टाइक और बाला कोट में एयर स्टाइक करने में भी कभी पीछे नहीं थे एक राष्टवादी अपील एक राष्टवादी अपील के रूप में उन्होंने जाती मत और मशब के आधार पर नहीं छेतर और भासा के आधार पर भारती समाज को नहीं पाता एक राष्टवादी अपील किस रूप में होनी चाहिए ये ब्यक्ति को केंदित करते वे होनी चाहिए उनके राष्ट के पृती योगदान को दिहान में रख करके की जाने चाहिए देश और धर्म के लिए जिन्होंने योगदान किया अगर आपने देखा होगा कि उन्होंने एक बात जरूर की कि हमारे लिए राष्ट निर्माण सिर्फ एक करतब बेनी ये एक दिब्वेत जम्मेदारी है और उस जम्मेदारी का निर्मन किस रूप में आपने खोते वे देखा है विप्रीद प्रस्थितियों में लिए चाहिए वह सिक्कों की आस्ता से जुड़ेवे करतारपूर कोरिडोर का मामला हो या बाल दिवस का वास्तिविक सरूप क्या होना चाहिए इसमें गुरु गोविंद सिंग्जी महराज की चार-चार साहथ जातों की स्विर्थ को ही बाल दिवस की रुप में मानिता मिलनी चाहिए यह भी प्रधान मंत्री मोदी जी ने देकर के एक भारत स्रेष्ट भारत के परंपरा को आगे बढ़ाने का काम किया तो भारत के रिशी परंपरा को योग भारत के रिशी परंपरा का प्रसाद है विश्व योग दिवस 21 जून की तिथी दुनिया के लगभग पौने 200 देशों को योग के साथ जोड़ करके भारत की योग परंपरा के साथ जोड़ करके हमेशा किये ले प्राकृतिक रूप से उसको पेटेंट करा दिया कि योग भारत की साथ है भारत का नाम है कोई दुनिया की कोई ताकत इसको अपने नाम से नहीं कर सकती है भारत की अंदर कुम्ब जैसे परवों को प्रयागराज कुम्ब 2019 में दिप्य और भब्य कुम्ब के आईउचन के साथ हमें जोडने का उस्थर प्राप्त हो थो लेकिन दुनिया ने इसको मानिता नहीं थी युनिस्को की अमूर्त सांस्क्रिटिक धरवर के रुप में कुम्ब को मानिता प्राप्त हो या भी तुदान मंत्री मोदी जी के प्रयासे संभव हो पाया बहन और भाईयों भारती जन्ता पार्टी बारती जन्ता पार्टी केवल एक सत्ता प्राप्त करने वाली पार्टी नबने बलकि भारती जनता पार्टी भारत ही नहीं बलकि दुनिया का सबसे बड़ा राजमितिक दल की रूप में दुनिया के सामने आए क्योंकि भारत अगर दुनिया का सबसे बड़ा लोग तंत्र है तो भारत का वास्तिविक प्रतनिजित्तों करने वाली सबसे बड़े लोग तंत्र की सबसे बड़ी पार्टी को दुनिया के सबसे बड़ी पार्टी के रूप में गौर और प्राप्त हो या अभी प्रधानमंत्री मोदी जी के इनेत्रत्तों में उनके विश्णरी लीडर्शिक में ये संभाव हो पाया एक तरफ भारतिय जनता पार्टी को दुनिया के सबसे बड़ी पार्टी के रुप में स्तापित करना है दूसरा अगर कभी किसी आपदया किसी चनौती का से देश घिर गया हो तो समय संगठन एक और रखते वे जनता जनार्टन की सेवा के लिए कारे करना है सेवा ही संगठन है इस मूल मंत्र को द्यान में रख करके उनका जो आववान उन्होंने उस समय भारतिय जनता पार्टी के लिए करोना काल खंड में किया था जिसमें भारतिय जनता पार्टी के लाखों लाख कारिकरता जनता जनार्दन की सेवा के लिए लग गए थे और पेड़ाम हमारे सामने कोविड जैसे प्रबंदन को सफलता पुर्वक्त आगे बढ़ाने में दुनिया के सामने भारत में एक बहतरीन मॉडल प्रस्थुत किया भारती जनता पार्टी के लिए उन छेतरों में अपनी पहुँच बनाना जहां उसके लिए कथिन था आप याद करिए नौर्थीस्ट के स्टेट क्यास्थिति पिर पुरा में असम में और ये आप सबके लिए सोभागे की बात होनी चीए कि असम में जब भारती जनता पार्टी पहली बार सरकार बनाई तो आपके बीच से ही किसी एक कारेकरता को वहाँ भेज करके प्रभारी के रुप में भेजा गया और प्रभारी और कोई निए डॉक्टर महंदर सिंग थे असम्के परभारी के रुपमे इननों ने उस समय काम किया और भारतीय जनता पार्टी के आध सफलता पुर्वत पिछले एक दस बारा वर्सों से महाँ सरकार चल लए फिर पुरा में भारतीय जनता पार्टी की सरकार बने तब ये डॉक्टर महंदर सिंग माद रहा मेगाल है भारतिय जनता पार्टी के और न्यागालेण में भारतिय जनता पार्टी के सयोग से सरकार चल लई है आज भी चल लई है पेनर भाईयों ये वे छेतर थे जहां पर भारती जनता पार्टी के बारे में क्या भारत के बारे में भी लोगों के मन में एक संसे होता था उनमें अलगाओ का भाद हाँ देखने को मिलता था क्योंकि कांग्रेस ने और उस समय की पहले की 2014 के पहले की सरकारों ने कभी जोडने का प्रियास नी किया आत्मे तक हो पैदा करने का लेकिन प्रधान मंतली मोदिने लुक इस पालिसी के तहद नौर्थीश्ट को जिस भाव के साफ जुड़ा है आज पर नौर्थीश्ट बहरत के साथ जुड़ करके दिकास की मुख्य भारद के साथ जुड़ा है उक रबात से मुक तो हुआ है और भारत की एकत और खंड़ता को मचभूती प्रदान किया गया आज उर सांस्कृतिक रूप से भी और रांस्टितिक रूप से भी भारत के साथ जोड़ करके गौर्व के इंपोती करता है यही नहीं उरिसा में भारतिय जंता पार्टी की सरकाव पस्सिमी बंगाल में भारतिय जनता पार्टी परमुक बिपक्सिदल है और भारतिय जनता पार्टी वहां मजबूती के साथ आज भी वहां पर वहां की जनता की आवाज बन करके आगे बढ़िये देश के बड़े छेत्र में अच भरतिय जन्ता पार्टी की राज्य सरकारें काम कर रही है और मोदी जीने तब ये कहा था कि हमारे लिए जीत छोटी हो या बड़ी हो या देश के हित के लिए भरतिय जन्ता पार्टी की जीत आउस्यक है और उस अभ्यान के साथ भारतिय जन्ता पार्टी लगातार कारे कर रही है बैन और भाईयों आज का बैस्विक दुर्वी करण एक समय था जब दो दुर्विये विश्ट से विवस्ता बन चुकी थी एक दुर्वी का नितर तो अमेरिका करता था एक का दुरूस करता था तो बैस्विक दुर्वी करण भारत के विवस्ता होती गई लेकिन आज बैस्विक दुर्वी करण भारत के विगर संभो नहीं है भारत जो चाहेगा वही होगा भारत दुनिया के अंदर जो चाहेगा वही होगा और भारत ने करके दिखाया है जाए G20 के सफलता पुर्वक समिट अब तक के G20 से जुड़ेवे अनेक कारिकरमों के साथ मुझे उत्तरवर्देश के अंदर जुड़ने का उसर प्राप्त हुआ और मैं कह सकता हूँ इन कारिकरमों के मात्यम से हम आज इस बात को कह सकते हैं ये जो कारिकरम भारत के अंदर G20 के हुए उन मैंसे ने कारिकरमों के साथ मुझे और समिट के समारोग के उसर पर भी मुझे दिल्ली के कारिकरम में भाग लेने का उसर प्राप्त हुआ दुनिया के रास्ता ध्यक्त आये थे अलग-अलग कारेकरणों में अलग-अलग तबके से जुड़े वे मानभाव आये थे और जब उनके साथ हम संबाद करते थे बाच्चीत करते थे तो कैसे साथ जितना सफलता पुरुवक भारत के अंदर कारेकरम हो रहे हैं इससे पहले कि किसी भी G20 समिट में इसने प्रकार के इस प्रकार के कारेकरम नहीं हुए G20 समिट दुनिया के उन देशों का ये और्गनाईजेशन है G20 जिनका दुनिया के 86 फीस्दी संसादों पर अधिकार है ये 20 वे देश है जिनका दुनिया के 90 फीस्दी GDP पर जिनका अधिकार है जिनके जो पावर सेंटर है दुनिया के उन देशों के प्रतिनिधियों की उपस्तिती में सफलता पुरुवक G20 का समिट भारत में संपन्न होना ये भारत की एक नई बैस्टिक पाकत का इसाथ कराता है ब्रिक्स समिट हो या भी आपने देखा होगा कि कैसे प्रधान मंत्री मोदी जी के नत्रतों में ब्रिक्स वो हो या क्वार जैसे मंचों पर प्रधान मंत्री मोदी जी की उपस्तिती और दुनिया को भारत के वेगर भारत दुनिया का आज कोई भी धुरुविकर्ण नहीं नहीं हो सकता है वह उन्होंने करके दिखाया है कि कैसे तुरी दुनिया को एक जट करना है जहां बैश्विक मंचवर भारत की ध्मग आज देखने को मिल लए है धमदार उपस्तिती भारत की देखने को मिल लए है वहीं जनता जनार्दन के साथ involve बी प्रधानमंत्री मोदी ज सकते भी है आपने देखा होगा कोई भी कारिक्रम बन चलता है बिना जन सहभागिता के साथ नहीं होना कारिक्रम जन सहभागिता के साथ सच भारत मिशन में एक एक जनता जनारदन को जोड़ दिया शुच्छागरीयों को जोड़ दिया प्रते एक तपके को जोड़ दिया और कारिक्रम देश के नाम लेकिन उसमें जनता जनारदन की सेवागता भी हो उनके साथ अलग-अलग कारिक्रमों के साथ जुड़ाओ भी इस कारिक्रम का हिस्सा है या मन की बात का कारिक्रम आपने देखा होगा मन के कारिक्रम के मादिन थे प्रधान मंतरी मोदी जी ने उन जुलंत समस्याओं को उठाने का काम किया जो आम जिन से जुड़े वे हैं या पदम पुरुसकार उस तबके को मिलना है जो अब तक इससे अचूते थे जो ने विसिष्ट किया है लेकिन नाम अपने काम के लिए नाम नहीं चाहिए था उन्हें ढून निकाल करके उन्हें सम्वानित करके प्रद्रम पुरुसकार भी उप्लब्द करवाने के काम किर गए यह भी देखने को मिला है और डेक्टिकर जीवन में भी उनका जो नुसासन रहा है वहाँ हम उनकी साथगी और प्रधानमंत्री मोदी जी के पूरे जीवन से देख सकते हैं आपने देखा होगा एक सामने नाकरी की रूप में एक सामने कारिकर्टा की रूप में उन्होंने सुनने से यात्रा प्रारंब की अपने कर्मड़ता से विचार करिवार से मिले वे अनुसासन से पारवारिक संस्कारों से आगे बढ़ते वे हर काम बेश के नाम इस लक्ष्य को ले करके जब उन्होंने जीवन आगे बढ़ाया आजवा दुनिया के सबसे बड़े लोगतंत्र के समयधानिक परमुक के रूप में भारत के सुस्री प्रणान मंत्री के रूप में हम सब का गौरव बढ़ा रहे हैं हम सब का नित्रत्व कर रहे हैं और बला सुब्रेमने में कीज़ के द्वारा लिखी थे पुस्तक इन सभी बातों का उल्लेख करते हैं क्विस्ट्ट रोप रेखा देश स्वासियों के सामने दुनिया के सामने प्रक्तित करती है निस्टी इस पुस्तक को हम लोगों को प्रतेग विक्ति को अउलोकन करना चाहिए उसको देखना चाहिए ये पुस्तक आप सब के लिए सुलब हो सकेगी इस बेवस्ता के साथ मैं आज के सौसर पर एक बार फिर से राश्पिता महत्मा गांधी जी को देश के दितिये प्रधान मंतरी के लाल बहदुर सास्प्री जी को उनकी स्मिर्टियों को नमन करते हुए बिनम्र सर्धान जली अर्फित करता हूँ आयुजकों को आयुजन के लिए सिवा पकवडा के इस कारिक्रम के लिए ररे से धन्यबाद देते हुए अपनी पाणी को ब्राम देता हूँ धन्यबाद जैए